Online game के नशे में बर्बाद हो गया युवक, छियानवे लाख का चढ़ा कर्ज, माँ भाई सबने बात करनी बंद कर दी। आजकल टीवी पर आपको ऑनलाइन गेम्स के कई ऐड आते हुए दिख जाएंगे। इनमें दावा किया जाता है कि चंद रुपए लगाकर कोई भी व्यक्ति आसानी से करोड़पति बन सकता है। करोड़ों लोग इन गेम्स को खेलते हैं, लेकिन कई इसके चक्कर में अपना सब कुछ गंवा बैठते हैं। ऐसा ही हाल हिमांशु मिश्रा नामक युवक के साथ हुआ। हिमांशु को इन ऑनलाइन गेम्स का नशा कुछ इस तरह से लगा है कि उसके ऊपर छियानवे लाख रुपए का कर्ज हो गया। इसकी वजह से उसकी मां और भाई ने उससे बात करना बंद कर दिया। एक टीवी शो के दौरान आए हिमांशु मिश्रा ने अपनी कहानी सामने रखी तो लोग भावुक हो गए। कई यूजर्स ने हिमांशु के वीडियो को एक्स पर भी शेयर किया है, जिसे देखकर लोग इमोशनल हो रहे हैं। इस वीडियो में हिमांशु ने बताया कि उसकी मां टीचर है और छियानवे लाख रुपए का कर्ज चढ़ने की वजह से वो उससे बात तक नहीं करती है। युवक ने रोते हुए बताया कि घर का कोई भी सदस्य उससे बात नहीं कर रहा है। युवक ने कहा, अगर मुझे कुछ सड़क पर हो भी जाता है तो भी वे घर वाले देखने नहीं आएंगे। जब उससे पूछा गया कि उसने कहां से इतना कर्ज लिया तो उसने बताया कि लोगों से पैसे लिए, फ्रॉड भी किया। अपनी कहानी सुनाते हुए युवक रोता हुआ बोला। हिमांशु ने दावा किया कि वो जेईई मेंस क्वालिफाई है, लेकिन बीटेक की फीस जुए में हार गया। युवक ने रोते हुए बताया कि मेरा भाई बहुत अच्छा है, लेकिन वो भी मुझसे बात नहीं करता। मैं अपनी भतीजे से बात करना चाहता हूं, लेकिन गेम की वजह से सब कुछ खत्म हो गया। वीडियो में युवक ने आगे बताया कि यूपी में एक पुलिस वाले हैं, उन्होंने मुझे गेम खेलने के लिए बुलाया, लेकिन उनके पैसे का नुकसान हो गया। उन्होंने मुझे पुलिस स्टेशन में सात दिनों तक रखा। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो को देखकर एक यूजर ने कहा कि वीडियो को देखकर आप हिल जाओगे। वहीं ज्यादातर यूजर्स ने ऐसे ऑनलाइन गेम्स पर बैन लगाने की भी मांग की है।